वाड़ी में कचरे की समस्या को निजात दिलाने के लिए नगर परिषद ने दलित बस्ती आंबेडकर नगर में कचरा संकलन के नाम पर डंपिंग यार्ड खड़ा कर दिया, जिसके लिए पहले जमकर विरोध हुआ। सोमवार को रात करीब एक बजे के दौरान कचरे के डंपिंग को आग लग गई। इसे बुझाने नगर परिषद का दमकल विभाग डंपिंग पर पहुंचा। बड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन मंगलवार को दिन भर कचरा जलते रहा व धुआं निकलते रहा। पूरे आंबेडकर नगर परिसर में धुआं फैलने से लोगों को धुएं से परेशानी हो रही है। इसके पहले भी इसी डंपिंग को आग लगी थी, लेकिन नगर परिषद ने इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठाने से नगरवासियों को भारी परेशानी होने की जानकारी नागरिकों ने दी। छह महीने के लिए अस्थायी रूप से यहाँ पर कचरे का संकलन किया गया था। इसका नागरिकों ने भारी विरोध जताया था। कचरे की जगह पर सौंदर्यकरण करने का आश्वासन मुख्याधिकारी ने देने के बाद आंबेडकर नगर के लोग शांत रहे, लेकिन दो साल होने के बाद भी नगर परिषद ने सौंदर्यकरण के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाने से नागरिक अब यह डंपिंग यार्ड को हटाने की मांग कर रहे हैं। बार बार आग लगने से नागरिकों में भय बना है। इसे लेकर नागरिकों ने कई बार मुख्याधिकारी जुम्मा प्यारेलाल को ज्ञापन भी सौंपा है, लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया। वाड़ी शहर का सारा कचरा दलित बस्ती आंबेडकर नगर में डाला जा रहा है। डंपिंग भरी पड़ी है, जिसके कारण नागरिकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। डंपिंग का कचरा रिसाइकलिंग के लिए नहीं जाने से कचरा बिखरा हुआ पड़ा है। बरसात में कचरे से बदबू पैदा होकर आंबेडकर नगर के नागरिकों के स्वास्थ्य को खतरा पैदा हो रहा है। मुख्याधिकारी जुम्मा प्यारेलाल ने कहा कि अस्थायी रूप से सूखे कचरे का संकलन है। जगह का प्रस्ताव क्या है और जगह मिलते ही कुछ ही दिनों में वहां से दूसरी जगह शिफ्ट करेंगे। बीसीएन न्यूज के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।